कॉंग्रेस महासेची प्रेंका गांधी वाडरा ने अर्थ व्यस्था में सुस्ति को लेकर सुमवार को सरकार पर निशाना साधा और आरोप लगाया कि इस बहेंकर मंदी पर सरकार की चुपी खतरनाक है उन्होंने सवाल किया कि इस इस्थिती के लिए आखिर जिम्मेदार कोन है? प्रेंका ने ट्वीट किया कि सरकार की गोर चुपी खतरनाक है कंपनियों का काम चुपट है, लोगों को काम से निकाला जा रहा है और भाजपा सरकार मोन है आकिर देश में इस भहेंकरमंदी का जिम्मेदार कौन है ये सवाल उठाए हैं कॉंग्रेस महासची प्रेंका गांधी ने इससे पहले उन्होंने एक दूसरे ट्वीट में कहा था कि देश का आम नागरिक भाजपा सरकार के शीर्ष निताओं से वित्यमंत्री से इस भहेंकरमंदी पर कुछ भी सुनना चाहता है बारों में छपी हुई खबरे भी शेयर की जिसके मुताबित वहनों की बिकरी में भारी गिरावर दर्ज की गई है ओटो शेत्र में दस लाग से भी जादा लोगों की नोकरी छिन चुकी है तथा कई कंपनियों में तो छटनी भी शुरू हो गई है इस से पहले प्रेंका गांधी वाडरा ने शनिवार को सरकार पर निशाना साथते हुए पूछा था कि आखिर किस अधार पर जम्बू कश्मीर में उनकी पार्टी के नेताओं को हिरासत में लिया गया है शुकरवार को प्रदेश कांगरेस की काई के समवादाता समविलन को संबोधित करते हुए नोंने कहा क्या मीडिया से बात करना भी अब गुना हो गया है दरसल पुलिस ने पार्टी के मुख्य प्रवक्ता रविंदर शर्मा को हिरासत में लिया था और जम्बू कश्मीर के ही कांगरेस के नेता गुलाम एहमद मीर को नजर बंद किया था SPN 9 News के लिए मैं भरमान शियादव देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रही है SPN 9 News